भारतीय रेलवे Jammu Kashmir में एक और मील का पत्थर हासिल करने के मुहाने पर खड़ी है। पहले दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज और अब हिंगनी और बनिहाल के बीच सभी बाधाओं को पार करते हुए भारतीय रेलवे kashmir घाटी को देश भर से रेल लाइन के जरिए जोड़ने को बेताब है। Jammu Kashmir की उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेलवे लाइन परियोजना के एक और बड़े हिस्से का काम जून 2023 के अंत तक पूरा हो जाएगा। इस परियोजना से बनिहाल से हिंगनी तक का सफ़र आसान हो जाएगा। यूएसबीआरएल परियोजना का उद्देश्य kashmir घाटी को निर्भय और परेशानी मुक्त कनेक्टिविटी प्रदान करना है। रेलवे के मुताबिक कुल 272 किलोमीटर यूएसबीआरएल परियोजना में से 161 किलोमीटर का काम चरणों में शुरू किया गया था, जिसमें से 118 किलोमीटर काजीकुंड बारामूला खंड का पहला चरण अक्टूबर 2009 में शुरू किया गया था। इसके बाद 2013 में 18 किलोमीटर बनिहाल काजीकुंड और जुलाई 2014 में 25 किलोमीटर उधमपुर कटरा में शुरू किया गया था। उत्तर रेलवे के मुताबिक निर्माणाधीन 111 किलोमीटर लंबे बनिहाल कटरा सेक्शन का तिरानवे फीसदी काम पूरा हो चुका है। इस सेक्टर में कुल सैंतीस पुल और 35 सुरंगें हैं, जिनकी कुल लंबाई एक किलोमीटर है। और अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो यूएसआरबीएल का बनिहाल हिंगनी हिस्सा जून 30 तक तैयार हो जाएगा। ये सेक्टर विभिन्न सुरंगों और पुलों से होकर गुजरता है और ज़्यादातर काम पूरा हो चुका है। कारवां गांव के पास 665 मीटर लंबी कट और कवर सुरंग का काम पूरा हो चुका है। ट्रैक बिछाने का काम अप्रैल के अंत तक पूरा होने की उम्मीद है। साथ ही टी सेवेंटी एट सुरंग का काम भी लगभग पूरा हो चुका है। दो किलोमीटर की टी सेवेंटी सेवन डी सुरंग का काम भी अगले महीने तक पूरा होने की संभावना है। रेलवे के मुताबिक लाइनिंग का काम पूरा होने के बाद ट्रैक बिछाने का काम 23 मई तक पूरा कर लिया जाएगा और सुरंग उत्तर रेलवे को सौंप दी जाएगी। 272 किलोमीटर लंबी यूएसबीआरएल परियोजना को 2002 में एक राष्ट्रीय परियोजना के रूप में घोषित किया गया था और इस साल के अंत तक पूरा होने की उम्मीद है। Kashmir घाटी को रेल लाइन के जरिए पूरे देश के साथ जोड़ने का सपना 90 के दशक में भारत सरकार द्वारा देखा गया था, जो कई अड़चनों को पार करते हुए अब करीबन 27 साल बाद पूरा होने के कगार पे है। कैमरा पर्सन काकाराम के साथ Raman Saini, JK news today.